हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बेसन से बनने वाली बहुत ही स्वादिष्ट सी मिठाई बेसन बर्फ़ी, जो बनाना बहुत ही आसान है। और फ्रेंड्स, इस बेसन की बर्फ़ी में ना ही हम चाशनी बनाएँगे, ना ही कुछ मावे का यूज़ करेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से इसे बनाएँगे, बहुत ही आसानी से बन के रेडी हो जाता है, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। सिर्फ तीन चीज़ों से बन के ये रेडी होगा। तो स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Desi Kitchen में और मैं हूं ममता। इसे बनाने के लिए आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे दो कटोरी के करीब यहाँ पे बेसन लिया है, ये नॉर्मल बेसन है। और यहाँ पे आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने घी लिया है। तो ये मेज़रमेंट आप ध्यान रखें तो आपकी बेसन की बर्फ़ी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। कटोरियाँ जो है तीनों एक साइज़ की ही मैंने यहाँ पे ली हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक पैन में मैंने जो घी लिया था उसे हम ऐड कर देंगे और इसे हल्का सा मेल्ट कर लेंगे। जैसे ही घी मेल्ट होगा, हम दो दो कटोरी जो मैंने बेसन लिया था वो हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे और घी के साथ हमें इसे बहुत अच्छे से मिक्स करते हुए और इसे हमें भूनना है। तो एकदम लो फ्लेम पे हम यहाँ पे बेसन बेसन को हमें अच्छे से भूनना है। हमें गैस की फ्लेम को एकदम लो पर ही रखना है और हमें लो फ्लेम पर ही इसे सात से आठ मिनट तक हमें इसे इसी तरह से भून लेना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स, इसमें घी की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपका बेसन थोड़ा सा मोटा है या फिर थोड़ा सा कभी-कभी होता है ना, बेसन के क्वालिटी पर डिपेंड करता है, तो आप यहाँ पे घी की क्वांटिटी एक दो चम्मच आप यहाँ पे बढ़ा सकते हो। यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच सूजी लिया है। तो मोटी वाली सूजी हो या बारीक कोई भी सूजी हो, आप उसे ग्राइंड करके ही आप इस में यूज़ करें। इससे जो हमारी बेसन की बर्फ़ी है अंदर से थोड़ी सी दानेदार दिखेगी और जो इसका टेक्सचर है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच सूजी को ग्राइंड करके ऐड किया है और इसके साथ हम इसे बहुत अच्छे से भूनते जाएंगे। तो आप देख सकते हो इसी तरह से दबाते हुए हम इसे एकदम लो फ्लेम पे हम इसे भूनना है और हमें इसे छोड़ के बिल्कुल भी नहीं जाना है फ्रेंड्स। हमें इसे लगातार चलाते हुए भूनना है, नहीं तो जो पैन है वो नीचे से गर्म होता है जिससे हमारा जो बेसन है वो जल सकता है। तो हमें इसे इसी तरह से भूनते रहना है। और आप देख सकते हो बेसन हमारा बहुत ड्राई था, लेकिन अब धीरे-धीरे इसने घी जो है रिलीज़ करना शुरू कर दिया है और यहाँ पे घी जो है बिल्कुल बहुत अच्छे से लिक्विड ही जैसा हो गया है हमारा ये बेसन। आप देख सकते हो। तो जो बेसन में हमने घी का मेज़रमेंट किया था वो बिल्कुल परफेक्ट है। तो आप देख सकते हो मुझे इस, इसमें घी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसी तरह से चलाते हुए हमें एक से दो सेकंड तक और इसे भून लेंगे ताकि इसका कलर थोड़ा सा और बिल्कुल गोल्डन जैसा आ जाए। जिस तरह से हलवाई बनाते हैं आप देख सकते हो फ्रेंड्स, बिल्कुल उसका कलर वैसा ही आ जाएगा। आप इसे एक से दो सेकंड तक और हम इसे भून लेंगे। और ये देखिए इस तरह से करके मैंने बहुत अच्छे से भून लिया है और कलर भी थोड़ा सा और डार्क हो गया है। वन फोर्थ चम्मच मैंने यहाँ पे इलायची का पाउडर ऐड कर दिया है और इसके बाद इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद जितना मैंने घी लिया था उतना ही मैंने यहाँ पे पिसी हुई चीनी का हम यूज़ कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप मिक्सी में डालकर ग्राइंड कर कर आप इसमें यूज़ करें। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो तो आप यहाँ पे चीनी की क्वांटिटी एक दो चम्मच आप इसमें बढ़ा सकते हो। और चीनी के साथ हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पे लो पर ही रखा है। हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल भी नहीं तेज़ करना है, हमें लो फ्लेम पर ही इसे बनाना है। हम धीरे धीरे जैसे ही इसे मिक्स करते जाएंगे, जो हमारा बेसन है वो बिल्कुल लिक्विड ही होने लगेगा, क्योंकि जो हमने चीनी ऐड की है वो मेल्ट होने लगेगी। और उसके साथ हमें इसे एक से दो मिनट तक और इसे हम भून लेंगे, पका लेंगे और उसके बाद हम इसे सेट करेंगे। तो आप देख सकते हो जो हमारा बेसन है बहुत अच्छे से भुन गया है, कलर भी इसका चेंज हो गया, थोड़ा सा लिक्विडी कलर हो गया है। अब हम क्या करेंगे, जिस भी ट्रे या फिर जिस भी आप बर्तन में आप इसे जमाना चाहते हो उसे थोड़ा सा घी के साथ हम इसे ग्रीस कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे केक टिन लिया है, मैं उसी को हल्का सा घी से ग्रीस कर लूँगी। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमने बेसन भुना हुआ था वो हम इसमें डाल देंगे और इसे बहुत अच्छे से सेट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इसमें ना ही हमें चाशनी बनाने की ज़रूरत है और ना ही ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। बहुत ही आसानी से ये बेसन की बर्फ़ी बन के रेडी हो जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। फटाफट आप इसे बस 10 मिनट से ज़्यादा का समय बिल्कुल भी नहीं लगता है और इसे आप बना सकते हो। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पिस्ता और यहाँ पे बादाम से मैंने इसे डेकोरेट किया है। आप अपने मन चाहे ड्राई फ्रूट्स के साथ आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल हलवाइयों जैसा लुक देने के लिए मैंने इसमें पिस्ता और यहाँ पे बादाम से डेकोरेट किया है। और आप देख सकते हो बहुत अच्छे से ये सेट हो गया है, मैंने डाल दिया है। अब हम इसे 10 टू 15 मिनट्स के लिए इस तरह से रखेंगे। अगर आप जल्दी इसे आप इसे बनाना चाहते हो तो आप इसे फ्रिज में रख सकते हो। और आप देख सकते हो ये बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो हमें जब ये सेमी सेट होगा उसी समय हमें इसे कट लगाना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल कितना आसानी से ये कट हो जाता है। बहुत ही आसानी से आप इसे इस तरह से कट कर सकते हैं। तो पहले मैंने इसे बीच से कट किया है, उसके बाद मैं इस तरह से कट कर लूँगी। बहुत ईजिली ये कट हो जाता है, आप देख सकते हो बिल्कुल मक्खन जैसा कटता है फ्रेंड्स। और ये इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। फटाफट बन के आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हो, फटाफट बन के रेडी होता है। और ये देखिए कितना ईजिली हम इसे निकाल रहे हैं, तो ये निकल के रेडी हो गया है। और ये देखिए आप इसका टेक्सचर देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा माउथ वाटरिंग रेडी होता है बनके और खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आता है। और सिर्फ तीन चीज़ों से बन के ये रेडी हुआ है। इसमें ज़्यादा मेहनत ना ही लगाने की ज़रूरत है और ना ही ज़्यादा सामान। बहुत ही कम खर्च में आप बहुत ही अमेजिंग सा एकदम हलवाइयों जैसा Barfi बना के आप घर पे यहाँ पे रेडी कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सर्व कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी, मेरी ये वीडियो अच्छी लगे लग रही हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर ज़रूर करें। और इस रक्षाबंधन आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बेहद पसंद आएगा। आप इसको मैं पास से दिखाती हूँ, आप देख सकते हो इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनता है। मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ आपको, ये देखिए मेरे तोड़ने के ढंग से आप समझ सकते हो फ्रेंड्स ये कितना ज़्यादा अमेजिंग बना है। तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरह से बनाएं और मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिस मेज़रमेंट से मैंने आपको बताया, अगर आप बनाओगे तो आपकी Barfi बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी होगी। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care friends.